Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College, Sri Ganganagar. Now we are going to start uh, another very important topic of the law of tort, that is volenti non fit injuria. So we are going to discuss the maxim volenti non fit injuria. ये क्या होता है इसको हम समझेंगे यहाँ पे। और वॉलेंटी non fit injuria इतना इंपॉर्टेंट है हमारी डेली लाइफ में, आ, इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको पता चल जाएगा। इसमें हम देखेंगे कि क्या-क्या डिफेंस हो सकते हैं, क्योंकि आ, जब आप किसी भी एक्ट के लिए कंसेंट खुद देते हैं तो ये एक और बहुत इंपॉर्टेंट डिफेंस हो जाता है। हम वैसे भी डिफेंस पढ़ रहे हैं, हमने इनएविटेबल एक्सीडेंट को पढ़ा, एक्ट ऑफ गॉड को पढ़ा, अब हम वॉलेंटी non fit injury को पढ़ेंगे, जहाँ पे आप किसी भी एक्ट के लिए कंसेंट खुद दे रहे हैं। आप सोचिए कि अगर आपको जो हार्म हो रहा है, जो डैमेज आपको हो रहा है, जो इंजरी आपको हुई है, उसकी कंसेंट आपने खुद ही दी है, तो इस केस में क्या उस डिफेंडेंट को लाइबल माना जा सकता है? सपोज करिए आप एक क्रिकेट मैच देख रहे हैं, आप ग्राउंड में बैठे हुए हैं, विराट कोहली जो है वो एक छक्का लगाता है, आप अपने ही ध्यान में बैठे हुए हैं, सडनली बॉल आपके हिट सर पे हिट कर जाती है, तो क्या आप विराट कोहली पे केस फाइल कर सकते हैं? सपोज करिए कि आप एक बॉक्सिंग मैच चला हुआ है, बॉक्सिंग मैच रिंग के अंदर दोनों एक दूसरे को जो है फीस्ट और मुक्के जो हम मार रहे हैं, कम टू द ब्लू हो रहे हैं, मुक्के मार रहे हैं, तो उस कंडीशन में मुक्के मारते मारते जो है एक मुक्केबाज का दांत टूट जाता है, तो क्या दूसरा मुक्केबाज उस पर केस फाइल, वो मुक्केबाज दूसरे पे केस फाइल कर सकता है? नहीं कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे लॉ की लिमिट है। लॉ की लिमिट क्या है? Volenti non fit injuria. It means जहाँ पे आप अपनी इंजरी के लिए खुद ही कंसेंट दे रहे हो, तो वहाँ पे फिर आपके लिए एक ये डिफेंस नहीं हो, आपके लिए एक डिफेंस हो सकता है, आप बच सकते हैं। तो जहाँ पे आपने अपने को जो डैमेज पहुँचाने के लिए, इंजरी पहुँचाने के लिए उसकी कंसेंट खुद ही दे रखी है, तो फिर भी आपके ये एक्ट ऑफ टॉर्ट नहीं माना जाएगा, आप यहाँ से बच जाएंगे, ये डिफेंस हो जाएगा आपके लिए। देखिए बड़े साथ देखिए, it is well established rule of common law that it the person himself invite for danger and injury is cause to him. तो यहाँ पे कॉमन लॉ क्या है कि अगर आप किसी को डैमेज क्रिएट करेंगे, किसी को जो है आप इंजरी कॉज करते हैं, तो उस कंडीशन में जो है आपको लाइबल होना पड़ता है। लेकिन जो इंजरी आपको कॉज की गई है उसकी कंसेंट, उसकी सहमति आपने खुद ही दी थी, तो क्या उसके लिए फिर क्या डिफेंडेंट लाइबल हो सकता है? नहीं हो सकता। यही रूल है। देखिए, such principle is commonly known as a doctrine of volenti non fit injuria. In other words, such injury shall not constitute a legal injury and as such it is not actionable. इस केसेस में ये जो इंजरी होगी जिसकी कंसेंट आपने खुद ही दी है इंजरी कॉज के लिए, तो वो एक लीगल इंजरी नहीं मानी जाएगी और यहाँ पे ये एक्शनेबल नहीं होगा। It means आप कोर्ट में सूट फाइल नहीं कर सकते हैं। तो आप डिफेंस पढ़ रहे हैं, इनएविटेबल एक्सीडेंट आपने पढ़ा, एक्ट ऑफ गॉड आपने पढ़ा, that now it's a turn of to go to through the volenti non fit injuria. The doctrine implies further that a person who consent To an act being done or take upon himself the risk of suffering damage, जहाँ पे आप कंसेंट खुद दे रहे हैं, एक्ट जो आपके साथ हो रहा है इसकी कंसेंट खुद दे रहे हैं, सफ़र जो है जो आपको हो रहा है वो उसकी कंसेंट आप खुद दे रहे हैं, तो ये एक्शनेबल नहीं होगा, ये डैमेज नहीं माना जाएगा। तो मैक्सिम के तीन पार्ट हैं, volenti means voluntarily, non means fit, injuria means legal damage. तो voluntary not able legal damage और इंजरी, तो जानबूझ के जब वॉलंटरी अपनी इच्छा से जब आप सहमति देते हैं किसी इंजरी की या लीगल डैमेज की, तो वो फिर टॉर्ट नहीं माना जाता है। एक बहुत अच्छा डिफेंस यह टॉर्ट का बन जाता है। देखिए केस लॉ आपके पास, in Smith versus Baker and Sons, Herschel explain the principle that rule is based on justice. The person who himself invites act और consent any act for himself then the he can't file suit against base. ये एक न्याय पे डिपेंड है कि जब आप किसी भी एक्ट के लिए कंसेंट खुद दे रहे हैं, अपने के लिए इंजरी के लिए कंसेंट खुद दे रहे हैं, तो आप सूट फाइल नहीं कर सकते हैं। ये ज़्यादातर चलता है जहाँ पे क्रिकेट मैच है, हॉर्स रेसिंग है, इम्प्लीट कंसेंट, वहाँ पे तो कंसेंट रिटर्न भी हो सकती है और कंडक्ट कंडक्टिव भी हो सकती है। कंडक्ट जहाँ पे क्रिकेट मैच देख रहे हैं वहाँ पे तो आपसे कोई ऐसी कंसेंट ले नहीं गई है, लेकिन लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में ये कंडक्ट कंसेंट मानी जाती है। हॉर्स रेसिंग में जहाँ पे आप घुड़सवारी देख रहे हैं, सडनली दो घोड़े जो हैं वो आपस में भिड़ जाते हैं और सडनली जो है वो जंप करके जो है जहाँ पे दर्शक बैठे हैं वहाँ पे गिर जाते हैं, लोगों को इंजरी हो जाती है। तो क्या जिन्होंने हॉर्स रेसिंग जो ऑर्गेनाइज़ की है उन पर केस कर सकते हैं? नहीं। जैसे आपने वो उस हॉर्स रेसिंग को एंजॉय करने के लिए उस हॉर्स रेसिंग क्लब में गए तो आपने एक कंसेंट दे दी है वहाँ पे, ये मान लिया जाएगा। Hall versus Brookland auto racing club का केस भी है। यहाँ पे प्लेंटिफ जो है वो जो है व्हीकल रेसिंग देखने के लिए जाता है और वहाँ पे दो व्हीकल जो आपस में नॉक्ड कर जाते हैं, जिसकी वजह से प्लेंटिफ वहाँ पे इंजर्ड हो जाता है। वो क्लब पे केस फाइल करता है, कोर्ट केस कोर्ट जो है वहाँ पे जो है कंपोजिशन देने से मना कर देती है क्योंकि आपने एक इम्प्लीड कंसेंट दे रखी है। ये आपको भी पता है कि अगर आप ऐसी जगह पे जाओगे तो वहाँ पे इंजरी हो सकती है। तो जहाँ पे आप खुद कंसेंट दे रहे हैं, जब आपने टिकट परचेज़ की तो टिकट के पीछे हमेशा लिखा होता है कि अगर यहाँ पे कोई भी इंजरी हो जाती है तो ये आपकी कंसेंटेबल इंजरी जो है मानी जाएगी। तो बड़े सारे केसेस हैं जिसको आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि नेसेसरी कंडीशंस क्या है यहाँ पे। तो कंडीशन को यहाँ पे नीचे हम देखेंगे, ये है आपके पास कंडीशंस। तो act voluntary non fit injuria के लिए अगर आप इसका डिफेंस चाहिए आपको तो ये आपको ये जो है कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेंगी। सबसे पहले कंसेंट हो, कंसेंट रिटर्न में भी हो सकती है, और कंडक्ट भी हो सकता है। ठीक है जी, कंडक्ट क्या कि जब आप जो है आपकी व्यवहारिक सहमति जब किसी मामले में होती है तो उसको भी हम कंसेंट ही मानते हैं। Second, the consent must be voluntarily, ये वॉलेंटरी होनी चाहिए, अपनी इच्छा से होनी चाहिए। आप मैच देखने जा रहे हैं तो अपनी इच्छा से जा रहे हैं, आप पे कोई दबाव, कोई प्रेशर, इन्फ्लुएंस, कोई मिस रिप्रेजेंटेशन या कोई डिसीव वहाँ पे नहीं है। The consent must be for the legal act, legal act के लिए कंसेंट दी है, इलीगल एक्ट के लिए कंसेंट देंगे तो वो इसके अंडर नहीं आएगा। वॉलेंट्री non fit injuria का डिफेंस तभी मिलेगा जब आप कंसेंट जो आपने ली थी वो लीगल एक्ट के लिए ली थी। बॉक्सिंग जो है एक लीगल एक्ट है, क्रिकेट मैच एक लीगल एक्ट है, या किसी से आप जॉब करवा रहे हैं किसी आ, मशीन के पास तो वो एक लीगल एक्ट है, तो आप करवा सकते हैं। The knowledge of the risk is not the same thing as the consent of the run the risk. तो यहाँ पे कंसेंट जो है रिस्क की होना बहुत ज़रूरी है। The act done by the defendant must be same which was consent the plaintiff. और एक्ट वैसा होना चाहिए जिसके लिए उसने कंसेंट दे रखी है। एक्ट और कंसेंट डिफरेंट चीज़ें नहीं हो सकती। जिस चीज़ के लिए आप, जिस एक्ट के लिए आपने कंसेंट दी थी उसी तरीके का कोई ना कोई एक्ट उसके साथ होना चाहिए, तभी उसको डिफेंस अवेलेबल है। The act, जैसे आप मैच देखने गए हैं तो मैच से रिलेटेड कोई भी जो है इंजरी हो जाती है तो वो आपकी जो है कंसेंट मानी जाएगी और सेम ही होनी चाहिए, सेम थिंग होनी चाहिए। The act must be done with the limit for which the, और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जिस आपने जिस वैल्यू में, वॉल्यूम में, जिस लिमिट में कंसेंट दी है, एक्ट भी उसी लिमिट में होना चाहिए। जैसे एक बॉक्सिंग जो चली हुई है तो मुंह में पंच मारने के लिए जो है कंसेंट दी गई है, पेट में जो है पंच मारने के लिए कंसेंट नहीं दी गई है। अगर उसको मुंह में लग जाती है, कोई दांत टूट जाता है तो that is voluntary non injuria के अंडर आप डिफेंस ले सकते हैं, लेकिन आप उसके पेट में घुसे मारते हैं और वहाँ पे उसको पेट की इंजरी हो जाती है तो वॉलेंट्री non fit injuria नहीं होगा, क्योंकि आपको कंसेंट जो है सिर्फ फेस पे पंच मारने के लिए दी गई थी, इस तो उसी लिमिट में जो है कंसेंट का यूज़ होगा जिस एक्ट के लिए कंसेंट दी गई है। तो ये है आपके पास इसके कुछ बेसिक एलिमेंट्स, कुछ केस लॉ आप दे सकते हैं, जैसे आर वर्सी डोनोवेल का केस है, it was decided that some requirement and the rules must be followed in the game of boxing. जैसे कि आपको मैं बता रहा था कि बॉक्सिंग के गेम में कुछ रूल्स होते हैं, स्पोर्ट्स जितना भी होता है वहाँ पे वॉलेंट्री non fit injury चलता है, ये आपने हमेशा याद रखना है। अगर फैक्ट्री में काम करवाया जा रहा है वर्कर से तो वहाँ पे उस वहाँ पे जो वर्क कैसा है, मशीनों के सामने, बड़ी बड़ी मशीनों के सामने काम काम करना होता है, वहाँ पे भी non fit injuria होता है। आपने कंसेंट जो है डेंजर की, रिस्क की खुद दी होती है, ये माना जाता है। If someone doesn't follow the rule, अगर आप बॉक्सिंग के रूल फॉलो नहीं करते हैं और किसी शार्प वेपन से जो है दूसरे बॉक्सर को इंजर कर देते हैं तो वो जो है वॉलेंट्री non fit injuria के अंडर नहीं आएगा। लैन वर्सी होलोव का केस है, तो जनरल क्विरल, दो लोगों के बीच में जब एक जनरल क्विरल हो जाता है और उसमें से एक जो है किसी को धक्का देता है, दूसरा जो है उसको बड़ी जोर से स्लैप कर देता है। तो वहाँ पे जब मैंने धक्का दिया तो मैंने इतनी कंसेंट तो दी है कि वो भी मुझे धक्का देगा, क्योंकि ये एक इम्प्लीड कंसेंट हो जाती है। लेकिन इसके बदले में वो मुझे जो है एक पंच मार देता है, ब्लोइंग फीस कर देता है, तो ये फिर एक प्रॉपर लिमिट में नहीं हुआ, जितनी भी कंसेंट दी उस लिमिट में ये नहीं हुआ। In the case of Slater versus Clay Cross Company Limited, it was said that it is necessary for the applicability of this rule that the work done should be same for the which the consent was given by the plaintiff. तो उतना ही काम किया जाना चाहिए जितनी कंसेंट दी गई है। तो यहाँ पे जिस काम के लिए कंसेंट दी गई है उतना ही काम होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो ये कुछ केस लॉ आपको जिनको आप डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पे। आगे आपके पास कुछ लिमिटेशंस हैं, तो एक्ट की कुछ limitation non volenti non fit injuria के इटसेल्फ कुछ यहाँ पे एक्सेप्शन हैं। It means कि वॉलेंटी non fit injuria में भी आप जो है जो है वहाँ पे इसके अपवाद हैं जहाँ पे ये लागू नहीं होगा। वो कहाँ पे है? The rule maxim, rule या फिर maxim can be applied in the breach of legal act. तो जब लीगल एक्ट वहाँ पे ब्रीच किया जाता है तब ये रूल अप्लाई नहीं होता है। If a person or institution violates of such act which has been imposed upon him by the law, law ने अगर कुछ कंडीशंस लगा रखी है और उन कंडीशंस को, उन प्रोविजंस को अगर वहाँ पे ब्रीच किया जाता है तो ये डिफेंस अवेलेबल नहीं है। जैसे एग्जांपल आपके पास फैक्ट्री में, फैक्ट्री एक्ट के अंडर लेबर लॉ आप पढ़ेंगे, वहाँ पे लिखा हुआ है कि वुमेन से नाइट शिफ्ट नहीं करवाई जाएगी। अब यहाँ पे एक जो एम्प्लॉयर है वो वुमेन से जो है नाइट शिफ्ट करवाता है और वहाँ पे वुमेन को इंजरी हो जाती है, तो फिर जहाँ पे जो एम्प्लॉयर है कोर्ट में ये बहाना नहीं कर सकता कि ये उसकी खुद कंसेंट थी। तो उसकी कंसेंट तो दिन में काम करने की थी, रात की नहीं थी। तो यहाँ पे वॉलेंट्री non fit injuria का रूल जो है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। तो जहाँ पे लॉ जो है आपको कोई लॉ की आप ब्रीच ब्रीचमेंट करते हैं, लीगल एक्ट की ब्रीच, लॉ के प्रोविज़न की जो ब्रीचमेंट करते हो, तो वो आपको ये डिफेंस अवेलेबल नहीं होता है। दूसरा, in the matter of defence, जब आप अपने आप को या अपनी फैमिली को बचा रहे होते हैं उस टाइम पे भी आप जो है हैबिचुअली वॉलंटरली जो है अपनी फैमिली को बचाने के लिए रिस्क में चले जाते हैं, तो क्या उस टाइम पे वॉलंटरी non fit injuria होगा? दूसरा पर्सन ये बोल सकता है कि ये जो है यहाँ पे इसने खुद रिस्क लिया, नहीं। तो डिफेंस के मैटर में वॉलंटरी non fit injuria जो है एप्लीकेबल नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए in the matter of defence this principle is not applied according to it if a person voluntarily undertakes the risk to rescue a person from a danger. यहाँ पे पर्सन जो अपनी फैमिली को रेस्क्यू करने के लिए रिस्क में जाता है, जो कि रिस्क डिफेंडेड की वजह से आया हुआ है, तो उस कंडीशन में उसको वॉलंटरी non fit injuria नहीं होता। डिफेंडेड ये नहीं बोल सकता कि वॉलंटरी non fit injuria के अंदर में बचना चाहिए क्योंकि ये खुद जानबूझ के उस रिस्क में गया, नहीं, क्योंकि वो अपनी फैमिली को बचाने के लिए गया था, तो इसलिए वो ऐसा कर सकता था। तीसरा आपके पास यहाँ पे है The maxims also doesn't apply in the matter of negligence और केयरलेसनेस। तो नेग्लिजेंस और केयर केयर केयरलेसनेस के मैटर में भी ये प्रिंसिपल अप्लाई नहीं होता है। मान लीजिए एक डॉक्टर ने ऑपरेशन करना है तो आपको पता है डॉक्टर जो है पहले ही जो है एक कंसेंट लेटर ले लेता है कि अगर कोई कुछ ऑपरेशन ख़राब हो जाता है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, ये ठीक है। It means यहाँ पे पेशेंट ने अपनी जो है वॉलंटरी non fit injury अपनी कंसेंट वहाँ पे दी, लेकिन अगर डॉक्टर वहाँ पे स्टिल नेग्लिजेंस करता है, वहाँ पे उसके नेग्लिजेंस की वजह से जो है ऑपरेशन ख़राब होता है, उसकी केयर केयरलेसनेस की वजह से ऑपरेशन ख़राब होता है। मान लीजिए उसका ब्लड ग्रुप जो है ए है और उसमें ग्रुप ब्लड ग्रुप जो है बी चढ़ा दिया जाता है, तो उस कंडीशन में वॉलंटरी non fit injuria का प्रिंसिपल नहीं चलेगा, क्योंकि ये डॉक्टर की क्या है, नेग्लिजेंस है, केयरलेसनेस है। ठीक है, ऑपरेशन में अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसके लिए डॉक्टर अवेल नहीं होगा, लेकिन उसकी ऑपरेशन के दौरान जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है अगर उसमें वो गड़बड़ करता है तो ये उसकी नेग्लिजेंस है, और नेग्लिजेंस के मामले में in the matter of negligence there is no maxims of volenti non fit injuria. तो ये है आपके पास कुछ डिफेंस जिनको आप देख सकते हैं। तो वॉलेंटी non fit injuria एक ऐसा प्रिंसिपल जहाँ पे आपको ये बताया गया है कि अगर आप किसी भी रिस्क की कंसेंट खुद दे रहे हैं तो वहाँ पे आप फिर जो है वो जो एक्ट जो है वो टोटल टॉर्टिस एक्ट नहीं एक्ट नहीं माना जाएगा और वहाँ पे डिफेंडेंट की कोई भी लाइबिलिटी वहाँ पे नहीं मिलेगी फॉर गिविंग अ कॉम्पनसेशन। लेकिन फिर उसके आपने देखा है कि इसके इसेंशियल एलिमेंट क्या है, कंसेंट होनी चाहिए वहाँ पे, और कंसेंट जो है वॉलंटरी होनी चाहिए, कंसेंट जो है उसी लिमिट में होनी चाहिए जितनी लिमिट में एक्ट हुआ है, एज़ पर लॉ होनी चाहिए, ये आपने देखा। फिर आपने वहाँ पे इसके एक्सेप्शन भी देखे जहाँ पे वॉलंटरी non fit injuria का डिफेंस लेके आप बच नहीं सकते हैं, जैसे कि जहाँ पे लॉ का प्रोविज़न आपने ब्रीच किया है, या फिर कोई पर्सन अप, अपने सेल्फ डिफेंस में किसी भी रिस्क को जो है जो है अपनाता है, उस रिस्क में गो थ्रू करता है, या फिर तीसरा आपके पास लिमिटेशन है जहाँ पे आ, कोई भी पर्सन जो है नेग्लिजेंस या केयरलेसनेस करता है तो उस कंडीशन में आ, आपके पास वॉलंटरी non fit injuria का डिफेंस अवेलेबल नहीं है। Thank you so much, have a nice day.